Friends welcome back to my channel Mix creatives. Friends आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तीन से चार साल की छोटी बच्ची का जो है एक फ्रॉक बनाना बताऊँगी। बहुत ही इजी और आसान तरीका से बताऊँगी, जिसे हम अभी ठंडी के मौसम आ रहा है, उस मौसम में भी आप पहना सकते हो और गर्मी के मौसम में भी पहना सकते हो, क्योंकि ये मैंने बाटिक प्रिंट के जो है प्योर कॉटन का कपड़ा लिया हुआ है। इसे मैंने डेढ़ मीटर लिया है। डेढ़ मीटर कपड़े में हम अच्छी खासी फ्रॉक बना लेंगे, जो बेबी जो है एक से दो साल तक इसे अच्छे से वेयर कर सकती है। तो चलिए लेट ना करते हुए इसका मेज़रमेंट हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, नीचे की जो घेरा बनेगी फ्रॉक की, उसके लिए देखिए हमने जो है थर्टी इंच थर्टी इंच देखिए, थर्टी इंच जो है लंबा और सिक्सटीन इंच जो है चौड़ा वाला, देखिए सिक्सटीन इंच चौड़ी वाली जो है हमने घेरा लिए हैं, दो लिए हैं क्योंकि हमें आगे और पीछे दोनों साइड की घेरा बनाना है। तो ये हो गया हमारा नीचे की कटिंग, सिंपल है, कुछ इसमें तामझाम नहीं है। अब जो है हम ऊपर का जो बॉडी होती है उसे हम कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम जो है ये टू पीस लिए हैं, यानी फोर लेयर है इसमें। तो ये है हमारा अपर बॉडी के लिए। अपर बॉडी के लिए देखिए मैं टेन टेन बाई एट का जो है हमने फैब्रिक लिए हैं। अब हम इसमें नेक ड्रॉ करेंगे। नेक जो है हम 2.5 इंच पे ड्रॉ करेंगे और शोल्डर जो है 5 इंच पे ड्रॉ करेंगे। देखिए शोल्डर डाउन हम 5 इंच पे ही करेंगे और इसे आर्म होल की हम शेप दे देंगे। बॉडी हम पूरा आठ ही ले लेंगे फ्रेंड्स, और नीचे से कमर के लिए हम वन इंच माइनस कर देंगे। तो यहाँ हो गई हमारा सेवन, और इस निशान को हम देखिए थोड़ा सा कमर के जो शेप आती है वो शेप दे देंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, अब इसी के अनुसार हम पहले कट कर लेंगे। नेक जो है हम पहले जो है टू इंच पे एक नेक ड्रॉ करेंगे।
देखिए, अब इसे हम कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, बच्चे के भी इस नेक को शोल्डर को थोड़ा सा डाउन करिए, इससे बच्चे की जो शोल्डर की फिटिंग्स आती है वो बहुत अच्छी से आती है, तो इसे डाउन करना ना भूलिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने कट कर लिए। अब जो है हम दोनों पार्ट को अलग करेंगे और बैक पार्ट में बैक पार्ट को ओपन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमने टू इंच पे एक मार्क किए है, इसे हम कट कर लेंगे। ये बैक पार्ट होगी जहाँ पे हम हुक या बटन लगा सकते हैं, तो हम इसे सेंटर से इस तरह से कट दे देंगे। देखिए इस तरह से। अब जो है फ्रंट पार्ट को, नेक को हम थोड़ा सा बढ़ाएँगे, जैसे कि पहले बैक पार्ट में हमने टू इंच रखे थे, तो हम थोड़ा सा बढ़ा के लेंगे इसमें। और आगे की जो आर्म होल की जो गहराई होती है वो ज़रूर देना है, वो दे देंगे और इसे कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह हमने बैक और फ्रंट दोनों पार्ट जो है कट कर चुके हैं। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। स्लीव्स के लिए देखिए फ्रेंड्स, हमने लंबाई में भी नाइन लिए हैं और यहाँ जो है देखिए ये टू लेयर है और दोनों बाजू के हाथ काटेगी। तो देखिए यहाँ भी हमने नाइन लिए हैं। यहाँ से हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली हम इसको बराबर में रखेंगे। यहाँ से हमें डेढ़ इंच नीचे उतारना है। देखिए यहाँ से डेढ़ इंच यानी 1.5 इंच, और इसको इस तरह से गोलाई दे देंगे। देखिए, और यहाँ से हमारा जितना सोचिए हम फोर इंच पे एक मार्क करेंगे और इसे इस तरह से मिला देंगे और कट कर लेंगे। साथ ही में फ्रेंड्स हमने दो स्ट्रैप कट किए हैं, देखिए टू इंच का, जिस स्लीव्स के नीचे हम इस तरह से फ्रिल लगाने के लिए ये स्ट्रैप लिए हैं। तो अब हमारा काटना पूरा हो चुका है ऑलमोस्ट। हम स्लीव्स को भी काट लेते हैं और मशीन में जाके इसका स्टिचिंग करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले हमें स्लीव्स को रेडी करना है। इसके लिए देखिए पहले हम फ्रिल बना लेंगे। ये जो हमने टू इंच के जो स्ट्रैप कट किए थे उस स्ट्रैप में छोटी छोटी सी थोड़ी थोड़ी सी दूरी से हम थोड़ा थोड़ा फ्रिल लगाएँगे। आपका मर्जी, आप ज़्यादा फ्रिल भी लगा सकते हो और कम फ्रिल भी लगा सकते हो। तो पहले हम दोनों फ्रिल को जो है रेडी कर लेंगे, उसके बाद स्लीव्स में अटैच करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरह से इसे सिलेंगे। सीधी और मेन फैब्रिक की सीधी और जो फ्रिल हमने बनाया है उसे इस तरह से उल्टा में रखेंगे, सीधी सी स्टिच देंगे, उसके बाद इसे पलट के एक टॉप सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से हमें इस स्लीव्स को कंप्लीट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से देख सकते हो आप, फ्रिल के साथ हमारा ये स्लीव्स कंप्लीट हो चुकी है और दूसरी वाली स्लीव्स भी हम सेम इसी तरीका से बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने जो यहाँ कट लगाए हैं इसको हमें देखिए इस तरह का एक पट्टी लेंगे जिसको तीनों ओर से हम फोल्ड कर लिए और इसे इस तरह से यहाँ रखेंगे। यहाँ स्टिच करने के बाद इसे पलट देंगे तो यहाँ की जो कट है वो फिनिशिंग के साथ आ जाएगी। उसके बाद दोनों आगे की पार्ट और बैक की पार्ट को जो है शोल्डर हम ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जो है शोल्डर को ज्वाइंट कर लिए और यहाँ का जो कट है उसे भी फिनिशिंग दे दिए। तो आप जैसे कि जानते हो मैंने जो स्लीव्स में है इस तरह का फ्रिल लगाया है, तो गले में भी हम मैं फ्रिल लगाऊंगी ताकि मैचिंग रहे। तो देखिए हमने सेम उसी प्रोसेस में फ्रिल को रेडी कर लिए थे, सिर्फ फर्क इतना है जब हम स्लीव्स में फ्रिल लगा रहे थे तो इसमें किनारी वाला हिस्सा है तो इसे हम फोल्ड नहीं किए, बट नेक, नेक में लगाने के लिए जो पट्टी हमने कट किए थे उसमें किनारी नहीं था, तो हम क्या किए इस तरह का देखिए हाफ इंच से भी कम पतला सा जो है फोल्ड कर लिए ताकि नीचे से हमारा कपड़ा खराब ना दिखे। तो इसी प्रोसेस में इसको देखिए हम अभी उल्टे में रखे हैं और फ्रिल को सीधे में रख के पूरे राउंड में स्टिच करने के बाद इसे पलट देंगे। तो इसके साथ साथ क्या होगा, नेक भी फिनिशिंग हो जाएगी और फ्रिल भी लग जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमारा फ्रिल लग चुकी है। अब जो है हम दोनों साइड जो है स्लीव्स अटैच कर लेंगे। देखिए स्लीव्स इस तरह से हमें लगा लेना है। स्लीव्स लगाने के बाद इसके जो बॉटम है, नीचे का घेरा है, वो कैसे हम लगाएंगे वो आपके साथ शेयर करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो घेरा का कपड़ा था उसे हम, हम क्या करेंगे, थोड़ी छोटी छोटी जो है चुन्नटें डालेंगे डालेंगे। डालने के बाद अपर वाली पार्ट के साथ हम इसे जोड़ेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, चुन्नट हमने ले लिए हैं। अब क्या करेंगे, अपर पार्ट को ऐसे सीधी और रखेंगे, उसके ऊपर ये जो नीचे का घेरा है उसे उल्टे में रख के हम इस तरह से कमर को जॉइंट करेंगे। दोनों साइड जॉइंट करने के बाद साइड जॉइंट करके इसका जो फ्रॉक को है हम फिनिशिंग देंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने जो है साइड की सिलाई पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अब नीचे हम एक बारी ऐसा फोल्ड करेंगे और एक इंच के करीब जो है हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ड्रेस जो है बनके तैयार है। आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा लुक आ रही है। ये ड्रेस जो है तीन से चार साल की बच्ची जो है आराम से पहन सकती है।
देखिए, हमने नीचे भी फिनिशिंग दे दिए हैं। देखिए, वन इंच के करीब। और नेक में जो है ऐसा फ्रिल है और हैंड्स में भी फ्रिल है। तो I hope कि आज की मेरी ये ड्रेस आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और जो है बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। कल एक नई वीडियो के साथ आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।